खुदा उनकी सलामती आपके साथ हो। आज हम वुमन ऑफ एंडोर के बारे में बात करेंगे। इस खातून के बारे में ये है कि वो एक ऐसी औरत थी जिसका जिन आशना था। ऐसी औरत को मीडियम भी कहा जाता है, जिसका ताल्लुक़ मुर्दा रूहों के साथ होता है और वो उनके साथ गुफ्तगू गुफ्तगू भी कर सकती है। इसका ज़िक्र सैमुअल 28 बाब सात से पच्चीस आयत में आया है। इसराइल की छोटी सी फ़ौज पर फ़लस्तीन की फ़ौज ने हमला कर दिया। King Saul जो उनका लीडर था, इस बात इस बात से बहुत हैरासान था और उसका दिल कांपने लगा। और जब उसने खुदावंद से सवाल किया तो खुदावंद ने उसे ना तो ख्वाब में और ना नबियों के वसीला से कोई जवाब दिया। अब उसकी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था कि क्या करे। साउल को ये ख्वाहिश हुई कि वो सैमुअल से कोई मशवरा करे जो कि मर चुका था। लिहाजा उसने अपने मुलाजमों से कहा कि कोई ऐसी औरत तलाश करो जिसका आशना जिन हो, ताकि मैं जाकर उससे पूछूँ। उन्होंने उसे इस खातून का बताया। अब साउल और ये औरत दोनों ही इस बात से वाकिफ़ थे कि ये कोई सही बात नहीं कि जिनों से बात की जाए, क्योंकि खुदा ने इसराइल को यह हुक्म दिया था कि जो इन जादूगरों का यार है उसे ज़रूर ही मार दिया जाए। अब यहाँ इन दोनों ने खुदा के अहकाम की परवाह ना करते हुए अपने इस स्याह काम को जारी रखा। अहबार की किताब उन्नीसवां बाब थर्टी वन वर्स में यूँ लिखा है, तुम उनके पास ना जाना और ना उनके तालिब होना, क्योंकि वो तुमको निजस बना देंगे। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ और इन लोगों के लिए ये हुक्म था कि इनको जान से मार दिया जाए। इसके बावजूद साउल ने और इस औरत ने परवाह ना की और अपने काले धंधे को जारी रखा। और फिर हम पहली तवारीख दस बाब उसकी तेरह आयत में पढ़ते हैं कि साउल किस तरह से मारा गया। हम इस औरत से ये सीखते हैं कि उसने अपनी रूह को अबलीस के सुपुर्द कर दिया। जैसे बाइबल के ज़माने में मीडियम होते थे, आजकल भी हैं। और अकल्ट प्रैक्टिस में शुरू में तो ऐसा महसूस होता है कि ये हार्मलेस है, लेकिन इसका अंजाम हलाकत है। चूँकि खुदा हमसे बहुत प्यार करता है और अबलीस इतनी ही नफ़रत, वो हमारी ज़िंदगी को अजीरन बना देता है।
और इसके साथ ही हमारी ज़िंदगी दर्द भरी और फिर हलाकत और जहन्नम हमारी तकदीर बन जाता है। एक दूसरी ताकत भी है जो हमारी ज़िंदगी के लिए लड़ती है। <clears throat> खुदा के नज़दीक हमारी वैल्यू है। वो हमें पास बुलाता है और कहता है कि मेरा जुआ मुलायम है। शुरू में तो चलना आसान सा लगता है, लेकिन ये रास्ता बहुत तंग है। इस रास्ता पर चलने से खुशी, इत्मीनान और हमेशा की ज़िंदगी और आखिर में जन्नत है। हम अंधेरे के फ़र्जंद नहीं, हम नूर के फ़र्जंद हैं और खुदा के बच्चे हैं। खुदावंद आपको बरकत दे।